iPhone 7 Plus versus iPhone 6s Plus, बहुत से लोग इन दोनों मोबाइल के दरमियान कंफ्यूज होते हैं। Camera के लिए कौन सा बाय करना चाहिए, पबजी के लिए सबसे सस्ती प्राइस में जाने का सोच रहे होते हैं, फिर कंफ्यूज हो जाते हैं कि 6s plus बेहतर है या 7 प्लस बेहतर है, क्योंकि 6s plus काफी कम प्राइस में मिल जाता है। तो क्या ये वाला फोन वर्थ it है iPhone 7 plus के ऊपर? क्या आप इसकी तरफ चले जाइए, आपको 7 प्लस वाले फीचर देखने को मिल जाएंगे। तो वही हम डिटेल में बात करेंगे कि पबजी में कितना फर्क है, कैमराज में दोनों फोन के कितना फर्क है, डे बाय डे यूजर में कहां कहां फर्क देखने को मिलता है। अगर दोनों मोबाइल के आप design की बात करते हैं तो iPhone 6s Plus में आपको बैक साइड पे एल्यूमिनियम देखने को मिलता है, वहीं पे iPhone 7 plus में भी आपको एल्यूमिनियम ही देखने को मिलता है। हैंड फील दोनों मोबाइल की एग्जैक्टली सेम है, मुझे कोई फर्क देखने को नहीं मिला। दोनों में 7000 सीरीज वाला एल्यूमिनियम देखने को मिलता है हमें। वहीं पे बैक साइड की बात करते हैं तो दोनों के एप्पल लोगो और वहीं पे दोनों के हमें कॉर्नर्स में Camera देखने को मिलते हैं, लेकिन कैमराज में फर्क आते हैं, एंटीना बैंड्स में फर्क आता है। iPhone 7 plus के एंटीना बैंड्स ऊपर वाली साइड पे चले गए थे, वहीं पे अगर आप 6s plus की बात करते हैं तो इसके हमें काफी ज्यादा एंटीना बैंड्स देखने को मिलते हैं। वहीं पे Camera की बात करते हैं तो iPhone 6s Plus में आपको एक सिंगल Camera देखने को मिलता है, लेकिन 7 प्लस में आपको डुअल Camera सेटअप देखने को मिलता है। ओवरऑल अगर आप बात करते हैं तो 7 प्लस का design लेटेस्ट देखने को मिलता है, फील होता है कि चलो डुअल Camera सेटअप तो है ना एटलीस्ट, लेकिन आपको 6s Plus में जस्ट सिंगल Camera सेटअप देखने को मिलता है। तो design वाइज 100% 7 प्लस बेहतर है iPhone 6s Plus की निस्बत। तो ये चीज इतनी मैटर नहीं करती थी, ये तो हर बंदे को पता है क्योंकि नजर आती है। असल बातें हैं इनके अंदर वाली, इनके कैमराज, इनके प्रोसेसर और इनके Display. अब बात कर लेते हैं इनके Display के बारे में। Display की बात करते हैं तो दोनों फोन में आपको 5.5 इंच की Display देखने को मिलती है। आईपीएस Display है, एग्जैक्टली सेम है, बस हल्का फुल्का ब्राइटनेस निट्स का एंड पीपीआई का फर्क है। तो वो डे बाय डे यूजर में क्या फर्क देखने को मिलता है? कोई फर्क देखने को नहीं मिलता। आपको व्यूइंग एंगल वगैरह, नेटफ्लिक्स देख रहे हैं या कोई यूट्यूब वगैरह देख रहे हैं, आपको बिल्कुल सेम रेजोल्यूशन देखने को मिलती है और आपको कोई ज्यादा फर्क फील नहीं होता। फर्क कहाँ फील होता है? जब आप आउटडोर में जाएंगे तो ब्राइटनेस में हल्का सा iPhone 7 plus बेहतर है। बाकी दोनों की एग्जैक्टली हर चीज सेम देखने को मिलती है, बल्कि कभी कभी तो यूं कह लें कि इंसान भूल ही जाता है कि 7 प्लस यूज कर रहा है फ्रंट से या 6s plus use कर रहा है, सिर्फ टच आईडी से पता चलता है जाके। अब बात कर लें टच आईडी की बात हो ही रही है तो iPhone 6s Plus में आपको एक बटन देखने को मिलता है फिजिकल, लेकिन अगर आप बात करते हैं 7 प्लस की तो इसके अंदर आपको हैप्टिक वाला फीडबैक देखने को मिलता है, एक प्रेशर सेंसिटिव बटन लगा हुआ है सिर्फ 7 प्लस में, तो उस लिहाज से 7 प्लस थोड़ा लेटेस्ट फील होता है। और इसमें हमें एक कर्व ग्लास भी हल्का सा देखने को मिलता है, 2.5D देखने को आपको 6s Plus में भी देखने को मिलता है, लेकिन वो हल्का सा कम कर्व है। Display के लिहाज से तो दोनों फोन में ज्यादा फर्क देखने को नहीं मिलता, जस्ट टच आईडीज का फर्क है वो मैंने आपको बता दिया। और iPhone 7 Plus की टच आईडी ज्यादा फास्ट भी है और रिलायबल भी है, तो थ्री और उसके बाद थ्री डी टच भी आपको दोनों फोन में देखने को मिल जाता है। लेकिन एक फर्क है वो है स्पीकर का, आपको 6s Plus के ऊपर वाले साइड पे आपको स्पीकर सिर्फ कॉल के लिए यूज हो सकता है, लेकिन 7 प्लस का स्पीकर स्टीरियो स्पीकर है जब आप कोई कंटेंट वगैरह कोई भी चीज़ कंज्यूम करते हैं तो आपको ऊपर वाले स्पीकर से भी आवाज़ आएगी और नीचे वाले स्पीकर से भी आवाज़ आएगी। और वहीं पे प्रेशर सेंसिटिव बटन की बात हो रही है तो एक और बात एक्स्ट्रा देखने को मिलती है सेवन प्लस में, वो है इसका हैप्टिक फीडबैक। आपको सेवन प्लस में टैप्टिक इंजन देखने को मिलता है, वहीं पे सिक्स एस प्लस में आपको जो वाइब्रेशन है वो नॉर्मल वाली देखने को मिलती है तकरीबन। तो उस लिहाज से सिक्स एस सेवन प्लस की बात करते हैं तो वाइब्रेशन ज्यादा बेहतर है हल्की सी सिक्स एस प्लस की निस्बत। तो ये चीज़ें थी जो इनके फ्रंट display में चेंज थी। कंटेंट कंजप्शन में फ़र्क नहीं है, लेकिन फ्रंट साइड पे जो चीज़ें लगी हुई हैं मतलब टच आईडी वगैरह, उसमें फ़र्क देखने को मिलता है। अब बात कर लेते हैं इन मोबाइल्स की performance की। अगर आप performance की बात करते हैं तो सिक्स एस प्लस में आपको ए नाइन चिप देखने को मिलती है और वहीं पे अगर आप iPhone 7 plus की बात करते हो इसमें आपको ए टेन फ्यूजन चिप देखने को मिलती है। पावर में कितना फर्क आता है, स्टिल इस टाइम दोनों मोबाइल सेम आईओएस के ऊपर चल रहे हैं। iOS 15.7.5 का अपडेट रिसेंटली देखने को मिले आपको इन फोन्स के अंदर। और अगर आप पावर की बात करते हैं तो iPhone 6s Plus, iPhone 7 plus के आगे हल्का सा स्लो फील होता है। स्पीड टेस्ट में आपको दिखा देता हूं कि ज्यादातर ऐप जो है वो iPhone 7 plus ज्यादा जल्दी ओपन कर जाता है iPhone 6s Plus की निस्बत। उस लिहाज से मेरा ख्याल में कि iPhone 7 plus काफ़ी ज़्यादा फास्ट है iPhone 6s Plus की निस्बत, और काफ़ी ऐसी ऐप्स हैं जिनमें अब iPhone 6s Plus हल्का हल्का आपको स्लो भी फील होना शुरू हो गया है। वहीं पे 7 प्लस हर ऐप जल्दी ओपन करता है, कोई इशू देखने को नहीं मिलता। तो performance वाइज वाइज मुझे काफ़ी ज़्यादा फ़र्क ज़रूर फील हुआ है। ये नहीं कि इतना ज़्यादा फ़र्क फील नहीं होगा, इतने एक जनरेशन का फ़र्क है तो फ़र्क फील नहीं होगा, फ़र्क ज़रूर फील होता है आपको। 7 प्लस ज़्यादा फास्ट है 6s Plus की निस्बत। उसके बाद अगर आप इनके रैम की बात करते हैं तो सिक्स एस प्लस में आपको टू जी बी रैम देखने को मिलती है, सेवन प्लस में आपको थ्री जी बी रैम देखने को मिलती है। तो उस लिहाज से भी एक जी बी रैम भी एक्स्ट्रा देखने को मिलती है आपको iPhone 7 plus में। पबजी की बात करते हैं तो iPhone 6s Plus आपको थर्टी एफ का गेम प्ले देता है और काफ़ी ज़्यादा लैग करता है ये वाला फ़ोन। गेमिंग के ऊपर इतनी ज़्यादा अच्छी performance नहीं देता। फाइव कनेक्टिविटी नो डाउट अच्छी है। वहीं पे सेवन प्लस से कंपेयर करते हैं तो सेवन प्लस में आपको प्लेएबल गेम देखने को मिलता है, आपको ज़्यादा लैग देखने को नहीं मिलते, ज़्यादा फ्रेम ड्रॉप देखने को नहीं मिलते। तो उस लिहाज से सेवन प्लस में आप अच्छी गेमें कर पाओगे। एटलीस्ट कभी किसी से कंपटीशन भी हो जाता है तो भी आप सेवन प्लस से इतना अच्छा गेम कर पाओगे कि आप उससे जीत सको। लेकिन सिक्स एस प्लस आपको हरा सकता है क्योंकि इसमें कई बार अच्छा खासा लैग देखने को मिल जाता है और फ्रेम ड्रॉप्स तो चलते रहते हैं। तो पबजी के लिहाज से सेवन प्लस बेस्ट है, सिक्स एस प्लस की मैं इस टाइम तो बिल्कुल भी रेकमेंड नहीं करूंगा आपको। वहीं पे अब आ जाते हैं इनके कैमरास पे। कैमरास में आपको मेजर फर्क बैक पे देखने को तो मिलेगा, वो है कैमरास नंबर का, क्योंकि सिक्स एस प्लस में सिंगल Camera है, सेवन प्लस में आपको डुअल Camera सेटअप देखने को मिलता है। और इसका फर्क कहाँ फील होता है, साफ जाहिर है काफ़ी ज़्यादा एक्स्ट्रा चीज़ें हैं जो कि हमें सेवन प्लस में देखने को मिलती हैं। जैसा कि हमें सेवन प्लस में पोर्ट्रेट मोड देखने को मिलता है, ज़्यादा बेहतर वीडियो स्टेबलाइजेशन देखने को मिलती है। तो उस लिहाज से सिक्स एस प्लस थोड़ा पीछे रह जाता है। इसकी एक तो हमें बिल्कुल पोर्ट्रेट मोड देखने को नहीं मिलता, उसके लिहाज अलावा इसमें हमें वीडियो रिकॉर्डिंग दोनों में सेम देखने को मिलती है फोर के थर्टी एफ पी एस, लेकिन Camera इमेज क्वालिटी में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस देखने को हमें दोनों फ़ोन में मिलता है। बाकी इनका camera detail camera test मैंने डाला हुआ है इस चैनल पे, वो भी आप जाके देख सकते हैं, आपको समझ आ जाएगी। तो उस लिहाज से Camera वाइज तो सेवन सिक्स एस प्लस मुझे इस टाइम इतना ज़्यादा पसंद नहीं आया। पिक्चर में डिटेल भी काफ़ी कम देखने को मिलती है और एडिट कर भी लेंगे तो कोई ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं जा पाएंगे आप। अगर पिक्चर के लिए कम से कम प्राइस में लेना ही है तो आप जस्ट सिक्स एस ले लीजिए, इसी तरह की performance देता है, लेकिन आपको प्राइस इससे तकरीबन काफ़ी यूँ कह लें कि तकरीबन 50 से 60% कम देखने को मिल जाती है। तो मेरे लिहाज से आपको अगर बाय करना ही है तो Camera के लिए कम प्राइस में सिक्स एस बाय कर लीजिए, लेकिन ऊपर जाना है तो फिर सेवन प्लस की तरफ चले जाइए, जिसमें आपको पोर्ट्रेट मोड देखने को मिलता है, एक्स्ट्रा ज़्यादा बेटर इमेज क्वालिटी देखने को मिलती है, डिटेल्स ज़्यादा देखने को मिलती हैं। वहीं पर फ्रंट Camera में आपको टेन एटी पी रिकॉर्डिंग भी देखने को मिलती है सेवन प्लस में, तो वो भी एक अच्छी चीज़ है। आपको सिक्स एस प्लस में just seven twenty P video recording देखने को मिलती है। तो मेरा ख्याल में उस लिहाज से आपको 7 प्लस की तरफ चले जाना चाहिए, कैमरास भी इसके ज़्यादा बेहतर हैं। मेन बात यह है कि मेरे हिसाब से इन दोनों का कंपैरिजन इतना ज़्यादा अच्छा बनता नहीं था, क्लियर विनर है iPhone 7 plus. Battery timing की बात करते हैं तो 7 प्लस की Battery टाइमिंग 6s plus से थोड़ी सी कम है, सिर्फ ये एक चीज़ मुझे फील हुई है, अदरवाइज कोई इतना फर्क देखने को नहीं मिलता। Charging टाइम की बात करते हैं तो वो 7 प्लस की ज़्यादा है, 6s plus की कम है। मीन्स के 6s plus तकरीबन साढ़े तीन घंटे लगा देता है चार्ज होने में, वहीं पे 7 प्लस आपको तकरीबन दो से ढाई घंटे में चार्ज होता हुआ मिल जाता है। तो उस लिहाज से अगर 2023 में कोई अच्छा फ़ोन बाय करना ही है आईफोन का तो आप 7 प्लस की तरफ जाइए। 6s plus इस टाइम काफ़ी ओल्ड हो चुका है, आपको काफ़ी ज़्यादा चीज़ों में कमी देखने को मिलेगी, कैमराज में, performance में, और एटलीस्ट काफ़ी कुछ ऐसा है आपको कम देखने को ज़रूर मिलता है। तो 7 प्लस काफ़ी बेहतर ऑप्शन है। अगर आपके पास 6s plus पहले है, अपग्रेड करने का भी सोच रहे हैं तो आप ज़रूर अपग्रेड कर सकते हैं iPhone 7 plus पे। बाकी कोई किसी किस्म का क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर पूछ सकते हैं, इस तरह के वीडियो मैं इस चैनल पर डालता रहता हूँ। तो अब अपने भाई को दीजिए इजाज़त, मिलते हैं किसी नेक्स्ट बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।